कॉंग्रेस ने 1970 में नारा दिया था गरीबी हटाओ का गरीबी हटाओ बैन और भायों गरीबी तो नहीं अटी हाँ एक परिवार को देश के संसादनों को लूटने की पूरी चूट मिल गई थी डॉक्टर मनमोन सिंग जी ने तो जब प्रधान मंत्री थे उस समय उन्होंने क्या कहा था उन्होंने कहा था कि देश के संसादनों पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है कहते हैं देश हमारी अगर सरकार बनी तो हम सरिया कानून लागू कर देंगे आप बताओ ये देश कॉंग्रेस और समादवादी पार्टी को अपनी संपत्ति पर डखैती डालने की चूड़ देना चाहते हैं क्या देखो न इन पेस्रमों की हालत माफिया और अपरादियों को अपने गले का हार बना करके कैसे उनके नाम पर फटिया पढ़ रहे हैं या आपने देखा होगा इनके हाल को कॉंग्रेस ने 1970 में नारा दिया था गरीबी हटाओ का गरीबी हटाओ बैन और भायों गरीबी तो नहीं अटी हाँ एक परिवार को देश के संसादनों को लूटने की पूरी चूट मिल गई थी पूरी चूट मिल गई थी चाहिए वा परिवार दिली में राओ चाहिए वा परिवार सेफाई का राओ यह लूटते थे अराजगता भेलाते थे और डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने तो जब प्रधान मंत्री थे उस समय उन्होंने क्या कहा था उन्होंने कहा था कि देश के संसादनों पर पहला दिकार मुसल्मानों का है तो हमारा दलित कहा जाएगा पिछडा कहा जाएगा एक खडगवनसी कहा जाएगा पाल कहा जाएगा सेमी कहा जाएगा गरीब कहा जाएगा किसान कहा जाएगा माताएं और बहने कहा जाएंगी नौजवान कहा जाएंगे देश के अंदर कॉंग्रेस जाती के नाम पर छेटर के नाम पर भासा के नाम पर बांडती रही गरीब भूकों मरता रहा किसान अत्मत्या करता रहा नौजवान प्लाइन करता रहा और एक कॉंग्रेसी और उनके सयोगी दलों को आज जो इंडी गड़ बंदन के रूप में आपके पास आए है बेन और भाईयों ये देश के साथ गद्दारी किये हैं और फिर गद्दारी करने के लिए अपने जूटे घोषना पत्र के साथ आपके पास आए है आज कॉंग्रेस का जो घोषना पत्र है उसको आप देखेंगे कहते हैं देश हमारी अगर सरकार बनी तो हम सरिया कानून लागू कर देंगे आप बताओ ये देश बावासा भीमराओं बेट करके द्वारा बनाए गए समयधान से भारत चलीगा न कि किसी सरिय कानून से कांग्रेस के लोग अपने घोषना पत्र में इस बात की चर्चा करते हैं कि हम बेक्तिकत कानून को लागू करेंगे यानि सरिया कानून लागू करेंगे क्योंकि मोधी जी ने तीन तलाकी को परता को रोग दिया पूरी तरह रोग लगा दी उस पर लगा दी और उसको कहते हैं कि हम फिर से बिक्तिगत कानून फ़ार बाहाल करेंगे ये लोग सausब्कालन लगू करेंगे और कहते हैं कि हम लोग जनता की प्रॉपर्टी को हतिया करके ले करके उसके माध्यम से फिर उसका बंदर बांट करेंगे बैन और भायों क्या आप कॉंग्रेस और समाधवादी पार्टी को अपनी संपत्ति पर डखैती डालने की छूड़ देना चाहते हैं क्या अरे आपके बाप दादों में कमा करके संपत्ति रखी है देखो ना इन बेस्रमों की हालत एक तरह आपकी संपत्ति पर इनकी कुद्रिश्टी है और दूसरी तरह माफिया और अपरादियों को अपने गले का हार बना करके कैसे उनके नाम पर फटिया पढ़ रहे हैं या आप आपने देखा होगा इनके हाल को देखा है ना देखा है ना